नमस्कार दोस्तों, मैं तपन कुमार झा आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ हमारे आज के संडे मॉर्निंग सेशन के अंदर, जिसमें आज बात करने वाला हूँ how to choose your target. ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये एक टाइप का टॉपिक है जो किसी भी bug हंटर को अपने स्टार्टिंग फेज में सीख लेना चाहिए। अगर आपने नहीं सीखा है तो आपको पहले सीखना पड़ेगा कि भाई कैसा मैं राइट Program चूज़ करूँ, वरना डुप्लीकेट्स मिलने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, रिस्पॉन्स नहीं आता, उसके बाद काफ़ी सारे Critical Bugs नहीं मिल पाते, या फिर आप अपना करियर ही स्टार्ट नहीं कर पाते, बग्स ही नहीं मिलते आपको। तो अगर आपके साथ में भी सेम यही सारे चैलेंजेस हैं कि तपन भाई bug नहीं मिल पा रहे, डुप्लीकेट जा रहे हैं, एक मिनट, चलो बहुत बढ़िया, ऑडियो अच्छा आ रहा है, ठीक है ना। तो अगर आपके साथ में भी डाउट है ये इस टाइप का कि तपन भाई डुप्लीकेट्स आ रहे हैं, ठीक है ना, प्रॉपर में bug हंट नहीं कर पा रहे हम लोग, बग्स ही नहीं मिल रहे live platform पे जाने के बाद, हैकर वन पे जाएं, bug क्राउड पे जाएं, ठीक है ना, आपको bug नहीं मिल पा रहे, कौन सा Program चूज करें, क्योंकि Program के अंदर देखेंगे आप तो वैरायटी बहुत मिल जाती है, दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, तो वैरायटी बहुत है प्रोग्राम्स के अंदर, पर कौन सा Program चूज करें, कौन सा एक beginner के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होगा ताकि उसको इनिशियल फेज में बग्स मिल पाए और उसको उसका मोटिवेशन बन सके। तो वो सारी चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे। बहुत डिटेल बताऊँ कि मैं कैसे bug bounty Program के अंदर अपने प्रोग्राम्स को चूज़ करता हूँ, मैं कैसे रिलेवेंसी चेक करता हूँ कि मुझे इस पर्टिकुलर Program के अंदर बग्स मिल पाएंगे नहीं मिल पाएंगे। गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। अगर आप ऑलरेडी bug hunting कर रहे हैं और बग्स मिलने में आपको फ्रीक्वेंटली दिक्कत आती है तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखना, तो आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। साथ में अगर आप beginner है तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्योंकि पहला काम करता है bug हंटर कि भाई मैं सीखूँ सीखूंगा साथ में, पर मुझे एक Program चूज़ करना है जिसके ऊपर मैं प्रैक्टिस कर सकूँ। अगर वो Program ही उसका पहली बार में गलत चल जाएगा तो उस कंडीशन में फिर क्या है कि उसके आगे के जो भी जो भी अटैक करेगा या कुछ भी आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेगा वो उसको मिलेगा ही नहीं। तो जब वो लाइव पे नहीं मिलेगा तो फिर उसका मोटिवेशन जल्दी डाउन हो जाएगा। तो उस चीज़ के लिए आपको ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंटली देखना है, एंड तक जाना पूरी वीडियो के अंदर, पूरी वीडियो डिटेल में समझना। मैं हर एक पॉइंट को कवर करूंगा कि मैं कैसे Program चूज करता हूँ and after that I am able to get a bug bounty easily. मुझे बाउंटी आराम से मिल जाती है, बग्स आराम से मिल जाते हैं live website के ऊपर भी। चलिए ठीक है, बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करता हूँ। मैं हूं तपन कुमार झा, आप, आप, आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ हमारे आज के सेशन के अंदर, जहां पे हम बात करने वाले हैं how to choose a bug bounty program. चलिए ठीक है गाइस स्टार्ट करते हैं। आप सारे क्वेश्चंस को मैं वेलकम करूंगा एंड ऑफ द सेशन, ठीक है। तो अपने जो भी क्वेश्चन रहेंगे चैट बॉक्स में डाल देना एंड ऑफ द सेशन। उसके अलावा अगर आपको वन टू वन कोर्स करना है मेरे साथ में तो मैंने फॉर्म दे रखा है चैट बॉक्स में, जाके आप भर सकते हैं। उसके अलावा वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि सेशन स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, ये सिर्फ bug क्राउड के बारे में बात नहीं करने वाला, मैं bug क्राउड के साथ में हैकर वन को भी लपेटूंगा, मतलब कि साथ में लूंगा हमारे सेशन के अंदर। आज बात कर रहे हैं हम लोग कैसे bug bounty program चूज करना है। इनिशियली पहला पॉइंटर जो मेरी तरफ से मैं थ्रो कर रहा हूँ, पहला जो होता है वो होता है Bug, Program लॉन्च डेट। अगर मान लो आप bug bounty program के अंदर एनरोल करना चाह रहे हैं और आप ये चेक कर रहे हैं कि तपन सर मेरे सामने बहुत सारे प्रोग्राम्स आ गए, अब आउट ऑफ दैट मुझे उनमें से कौन सा bug bounty program चूज करना है। अगर मान लो 25 से 30 Program मेरे सामने या 50 Program मेरे सामने, उसमें से मुझे कौन सा Program चूज करना है, तो पहले आप प्रिसाइजली देखिए उसके लॉन्च डेट को। ये लॉन्च डेट सबसे इंपॉर्टेंट होता है। देखो मैंने क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, first I see where the bug, bug bounty program was launch to have an idea how old the program is.
इससे आपको क्या पता चलता है, जैसे मान लो कि आपने ये बोला कि यार प्रोग्राम जो लॉन्च डेट होता है उससे पता चलता है कि आपको ये प्रोग्राम जो है ना कितने समय से चल रहा है, ये जानना बहुत ज़रूरी है कितने समय से चल रहा है। Just tell me whether I should spend more some time on low hanging fruits और dig deeper during my testing. अब देखो यार ये क्या होता है, ड्यूरेशन जो है ना ये बहुत बड़ा रोल निभाता है। मैंने देखे बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना कोई प्रोग्राम को चूज कर लेते हैं, ठीक है ना, ड्यूरेशन तो देखते ही नहीं, लॉन्च प्रोग्राम डेट तो उनको पता भी नहीं कि होता भी है नहीं होता, डायरेक्टली चूज करते हैं प्रोग्राम को और उसमें ट्राई करते हैं लो हैंगिंग फ्रूट्स निकालने के लिए, नहीं मिलता उनको, बोलते तब सर bug ही नहीं मिलते। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि आपने प्रोग्राम ही गलत चूज कर लिया। किस टाइप का प्रोग्राम है उस पर डिपेंड करता है किस टाइप की वल्नरेबिलिटी मिलेगी, ठीक है ना। अगर आप लाइव bug hunting की बात कर रहे हैं कि ना bug bounty में प्रोग्राम आप चूज करने वाले हैं, तो पहले आप देखिए कि ना लॉन्च डेट क्या है। अगर प्रोग्राम की लॉन्च डेट काफ़ी पहले हो चुकी है या फिर कुछ टाइम हो चुका है उसको, तो आप सो, आ, सोचना ही छोड़ दें कि आपको लो हैंगिंग फ्रूट्स मिलने वाले हैं, क्योंकि वो स्टार्टिंग में सब हर, हर बंदा पहले उसी को है ना टारगेट करता है कि लो हैंगिंग फ्रूट्स मिल जाए फटाफट इसको रिपोर्ट करते हैं। तो अगर मान लो लॉन्च डेट थोड़ी सी पुरानी है, थोड़ा पुराना दो तीन महीना पुराना हो चुका है, तो समझ जाइए कि वो तो हट चुका है। अब आपको डायरेक्टली क्या करना है, आपको डायरेक्टली घुसना है पेन टेस्टिंग करने के लिए, कोर पेन टेस्टिंग ही परफॉर्म करना है, क्योंकि लो हैंगिंग फ्रूट्स तो उसमें काफ़ी हद तक निकल चुके होंगे। Ninety two ninety two ninety five percent जो है ना बग्स होते हैं, ईजी ईजी वे में जो मिलने वाले बग्स होते हैं वो ईजिली रिपोर्ट कर दिए कर दिए जाते हैं पंद्रह दिन बीस दिन के अप्रॉक्सीमेट के अंदर अंदर, ठीक है। तो इसलिए आपको प्रोग्राम डेट्स चेक करना है पहले। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या दे रखा है मैंने, because unless there are new assets most of the easy bugs would have would have already been found in the in old program. तो अगर मान लो उसमें कोई नया एसेट ऐड नहीं हुआ, जैसे होता है ना कई बार प्रोग्राम जो है ना बहुत पुराना लॉन्च कर दिया गया है पर नए नए एसेट्स ऐड करते चल जाती है कंपनीज, तो अगर मान लो उसके अंदर कोई नया एसेट्स ऐड नहीं हुआ है तो आप उसमें इनिशियल बिगनर लेवल की बात कर रहा हूँ मैं, अगर आप बिगनर हैं तो कभी भी आप उस पर टाइम स्पेंड ना करें, क्योंकि आपको मिलेगा ही नहीं bug. वो उनके लिए होता है कि जैसे मान लो आप थोड़ा सा आपको सीख लिया, आपने काफ़ी कुछ बग्स निकाल लिए हैं, तो उसके बाद जाके आप ज़रूर पुराने वाले प्रोग्राम में भी कुछ बग्स निकाल सकते हैं। पर बिगनर लेवल में कभी भी पुराने प्रोग्राम को चूज़ ना करें, ट्राई करें बिल्कुल लेटेस्ट प्रोग्राम हो उसी को चूज़ करें ताकि आपको बग्स मिलने में आसानी हो। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में जो बात करने वाला हूँ वो है, इसको मैं दिखा भी देता हूँ ताकि आपको पता भी चल जाए कि कहाँ पे मुझे देखना है, कहाँ मुझे सर्च करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, अभी दिख रहा होगा हैकर वन का मैंने अपना प्रोफाइल ओपन कर रखा है, डमी प्रोफाइल है ये, ठीक है ना। यहाँ पे आप जाएंगे ना तो ऊपर टॉप में दिखेंगे आपको ऑल प्रोग्राम्स आ रहा है, यहाँ पे ऑल प्रोग्राम्स दिख रहा होगा आपको। इसमें हैकर वन में लॉगिन कर लेना, साइट का लिंक जो रहेगा मैं आपको डाल दूंगा, भले आपको चाहिए तो मैं अभी भी डाल देता हूँ ताकि एटलीस्ट आप लॉगिन वॉगिन तो कर लें उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अब बहुत सारे बच्चे तपन भाई कि यार क्या ये जानना ज़रूरी है कि कौन सा प्रोग्राम चूज़ करें? बिल्कुल हाँ ज़रूरी, क्योंकि आप जब bug bounty सीख भी लेंगे तब भी आपको बग्स नहीं मिलते, क्योंकि क्या है कि आपने प्रोग्राम ही गलत चूज़ करा और थोड़े टाइम के बाद दस पंद्रह दिन के बाद बोलते सर इसमें कुछ मिल नहीं रहा तो मैं छोड़ ही देता हूँ यार ये bug bounty. क्यों नहीं मिलता? क्योंकि आपकी मैथोलॉजी करेक्ट नहीं गाइस। मैथोलॉजी bug hunting के दौरान या फिर वेब टेस्टिंग के दौरान दोनों जगह आपको ज़रूरत पड़ता है एक राइट मैथोलॉजी, एक राइट पाथ की, ताकि आपको सक्सेस रेट जो है ना बढ़ सके आपका। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे दिख रहा होगा आपको यहाँ पे किसी भी प्रोग्राम पे आप क्लिक करेंगे, व्यू डिटेल पे जाएंगे आप। अब देखो ये तो ज्वाइनेबल है, रुको पीछे करता हूँ मैं एक बार। हाँ।
नीचे आते हैं और दे लेते हैं, और भी कुछ प्रोग्राम दिखा देता हूँ मैं आपको। ये आ गया, ठीक है, इधर आ गया, यहाँ पे डिफेंस का दे दिया इसने, ये आ गया, एक बढ़िया सा प्रोग्राम चूज़ कर लेते हैं। चलो ये ले लेते हैं, लाइट लाइट स्पीड का ले लेते हैं, रिटेल एक्स सीरीज, ठीक है, दिखाता हूँ यहाँ पे। अब दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, जैसे आप इसको ओपन कर लेंगे तो साइड में अगर आप देखेंगे, दिख रहा होगा आपको इतने सारे लोगों ने रिपोर्ट करा हुआ है यहाँ पे, मतलब थर्टी एट लोगों ने तो रिपोर्ट ही कर दिया भाई, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो, तो ये है। इसके अलावा सेम अगर आप जाते हैं दूसरे के अंदर तो यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाती है आपको प्रोग्राम के बारे में, जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाती है, क्या है क्या नहीं है, उसके अलावा क्या क्या इसमें अलाउड है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ डिटेल मिल जाती है, ठीक है ना। तो इसको एक बार जरूर ध्यान से पढ़ लें कि क्या क्या उसमें लिखा हुआ है, वरना क्या कई बार लोग पढ़ते नहीं और फिर बोलते हैं सर इसमें हमने तो ये bug निकाला पर ये तो एक्सेप्ट ही नहीं हुआ। क्यों एक्सेप्ट नहीं हुआ? क्योंकि आपको तो बताया नहीं था ना उसके बारे में, ठीक है ना, और मना कर दिया था उसके लिए, तो वो चीज़, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे जाएँ, अनाउंसमेंट्स में चल जा सकते हैं आप, क्या चीज़ों के बारे में मिल जाएगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ अगर अनाउंसमेंट कंपनी ने कर रखा है, कुछ नए एसेट्स ऐड करें तो आपको इधर मिल जाएंगे ऑटोमेटिकली, ठीक है, और हॉल ऑफ फेम्स मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। अगर आप इस पे आते हैं, यहीं पे हैकर वन पे आते हैं अपन, हैकर वन पे आप जाएंगे तो नीचे आके कोई प्रोग्राम आप ओपन कर देते, लाइक जोमेटो ओपन कर लेते हैं अपन, व्यू डिटेल पे क्लिक करते हैं, जोमेटो पे आए अपन। अब जोमेटो में आने का दिख रहा होगा टॉप पे देता है ये पूरा, दिख रहा है लॉन्च इन फरवरी दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह से लॉन्च करके बैठा हुआ है। तो स्टार्टिंग में आपको इधर ही मिल जाएगा, जल्दी आएगा नासिक का ब्लॉग भी जल्दी आएगा भाई। और चलो टाइम नहीं मिल रहा, कल मिलिट्री का सेशन था हमारा, तो मिलिट्री को कल पढ़ाया था हमने इंडियन आर्मी को, तो इसलिए पूरा टाइम और बहुत फास्ट चल रहा है। अभी कल जयपुर निकल रहे हैं हम लोग, और फिर शायद से बहुत जल्दी आएंगे आपकी एक नई सिटी के अंदर, केरला साइड जाऊंगा मैं, नॉट श्योर अभी कंफर्म नहीं है, बट हाँ अगर होगा तो डेफिनेटली आपको इन्फॉर्म करा जाएगा, ठीक है। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे bug bounty program, तो कब लॉन्च करा गया था ये, फरवरी दो हज़ार सोलह के अंदर। तो अगर मान लो इसके अंदर कोई नए स्कोप में देखो, देखा ना आपको स्कोप में न्यू लिखा हुआ आ रहा है, नजर आ रहा है आपको, तो यहाँ पे कुछ कुछ नए नए स्कोप जो है ना अपडेट होते रहे, दिख रहा है आपको यहाँ पे। तो आपको ये चेक करना है कुछ नए एसेट्स ऐड वो होने चाहिए, या फिर स्कोप के अंदर नए जिसके ऊपर आप हंटिंग कर सके, या फिर ये जो प्रोग्राम है वो नया लॉन्च होना चाहिए, या फिर प्रोग्राम ही नया शुरू होना चाहिए, या फिर आपके उस पुराने प्रोग्राम के अंदर नए एसेट्स, एसेट्स जो है ना वो ऐड होने चाहिए। अगर ऐड हो रहे हैं तो ही जाके आप उसके वो चूज़ करें, अदरवाइज कोई मतलब नहीं है पुराने प्रोग्राम के ऊपर bug हंट करने का। बिगिनर लेवल पे एक्सपर्ट बन जाएंगे फिर तो आप कोई भी पकड़ लो, फिर तो कोई बना बनाया कोई बहुत पुराना कंटेंट पकड़ लोगे तब भी आप हंट कर लोगे। बिगिनर लेवल में कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की जरूरत होती है, और स्टार्टिंग बग्स बिल्कुल नहीं मिलते, मिलते तो डुप्लीकेट मिलता है। ऐसी वेबसाइट्स, चलो बात डुप्लीकेट के बारे में बात करूंगा, उससे आपके रिजॉल्व हो जाएंगे सारे डाउट्स, ठीक है। तो लॉन्च डेट आपको ध्यान दे देनी, ध्यान देना है कि भाई लॉन्च डेट जो है ना प्रॉपर होना चाहिए आपका। अब देखो बहुत सारे लोगों का क्या है कि ना तपन सर डुप्लीकेट बड़े आते हैं, मतलब है ना bug bounty प्लेटफॉर्म्स के ऊपर सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि भाई डुप्लीकेट इतने आते हैं, हमने इतनी मुश्किल से bug निकाला और बात चला कि वो तो डुप्लीकेट निकल गया। सर तपन सर ये डुप्लीकेट को आप कैसे रिमूव करते हो? जैसे हम हम लोग भी bug हंट करते हैं, हमारे बहुत कम डुप्लीकेट्स आते हैं, तो वो bug वो ना डुप्लीकेट बग्स आप कैसे मतलब कैसे रिमूव करते हो? क्या क्या चीज़ आप, क्या पैरामीटर आप देखते हो एक प्रोग्राम के अंदर जिसके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर लो तो भाई इसमें मुझे डुप्लीकेट जल्दी मिलेगा नहीं। चलो बात कर लेते हैं फटाफट एक बार। तो Program रिस्पॉन्सिवनेस ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है डुप्लीकेट को रिमूव करने के लिए। अगर आपने इस पर ध्यान दे दिया तो शायद आपके जो है ना काफ़ी सारे जो डुप्लीकेट्स हो रहे हैं वो अब नहीं होंगे। बहुत सारे लोग है ना इसको भी ध्यान नहीं देते हैं, सीधे यूआरएल पकड़ो और अटैक लगाना शुरू। ऐसा नहीं होता बॉस, एक मैथोलॉजी है bug hunting जो है ना एक मैथोलॉजी है जिसको पहले इनिशियली एक प्रोग्राम चूज करने से लेके एक वेब एप्लीकेशन के ऊपर इनोमरेशन से लेके एक हंटिंग करने तक, तीनों चीज़ों की एक अपनी स्पेसिफाइड मैथोलॉजी होती है जो आप फॉलो नहीं करोगे। अगर आपने पहले ही प्रोग्राम गलत चूज कर लिया तो ना आपको ना आपको इनोवेशन के दौरान कुछ मिलने वाला, ना bug हंट मिलने वाला, कुछ भी नहीं होने वाला आपका। तो इसलिए तीनों की मैथोलॉजी समझना बहुत ज़रूरी है। पहली मैथोलॉजी मेरी ये कि कैसे आप प्रोग्राम चूज करें। सेकंड, जो मैं इनिशियल लेवल पे करता हूँ किसी इनोवेशन पार्ट पे, कि जैसे इनोवेशन अगर मुझे करना है किसी नए डोमेन या किसी नया टारगेट मैंने चूज़ करा है तो वो क्या, वो कैसे आ, कैसे करा है, तो वो भी मैं बताऊँगा, वो भी मैं आपके सामने एक्सपोज कर दूंगा कि देखो ये ये चीज़ तरीका होता है, ऐसे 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 हम लोग करते हैं, ताकि आप उससे सीख सके और शायद हो सकता है कि मुझसे अच्छी मैथोलॉजी आप खुद भी अपने माइंड सेट डेवलप कर सकते। देखो यहाँ पे कंपटीशन नहीं चल रहा है, यहाँ पे एक है ना एजुकेशन शेयर हो रही है, तो हो सकता है कि जो मेरी मैथोलॉजी उससे बढ़िया मैथोलॉजी आप भी बना सके, पर वो मेरी सीख के बना पाएंगे आप बहुत अच्छी, ठीक है ना, और शायद हो सकता है आपकी भी अच्छी हो। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो प्रोग्राम रिस्पॉन्सिवनेस जो है ना ये बेसिकली डुप्लीकेट को हटा देता है। भाई वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक कर देना गाइस, थोड़ा सपोर्ट की बहुत अच्छी रिक्वायरमेंट है आपकी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या देखा है, the second thing I look for look for is the response posture. जो रिस्पॉन्स पोस्चर होता है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है आपके डुप्लीकेट्स को फाइंड आउट करने में। लेट सपोज आपने मुझे बोला तपन सर आपके आपको है ना हमारे कॉलेज में लेक्चर लेना आना है, ठीक है ना। ऑल्दो मैं अभी कॉलेजेस में लेक्चर ले रहा हूँ, तो अगर आप चाहते हैं मेरा लेक्चर लेना तो आप फॉर्म दिया हुआ है जाके भर देना, तो वहाँ पे कॉलेज में आ जाऊँगा लेक्चर लेने के लिए, ठीक है। तो अब देखो आपने बोला कि तपन सर आ, मुझे ना आ, मुझे अपने कॉलेज में लेक्चर करवाना मिला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने बोला कि सर डेट्स क्या है, तो मैंने बोला अपना शेड्यूल चेक करा, मैंने I let you know about कि मैं मेरा शेड्यूल क्या है। मैंने बताया कि यार नेक्स्ट महीने, इस महीना तो मेरा पूरा बुक है, जैसा कि मेरा ऑलरेडी पूरा बुक है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट महीने की डेट्स मिल जाएगी आपको, एक से लेकर पाँच के बीच में आप सेलेक्ट सेलेक्ट कर लो। अब क्या हो गया कि ना आपने डिले कर दिया, रिस्पॉन्स जो है ना प्रॉपर टाइम पे नहीं आ पाया आपका। दस दिन के बाद आपका रिस्पॉन्स, अरे हाँ तो अपन सर वो अपन बात कर रहे थे ना लेक्चर लेने के लिए, तो यार आप अवेलेबल हो एक से पाँच के बीच में। मैंने नहीं बॉस मेरा बुक हो चुका है। गेटिंग पॉइंट? यही होता है डुप्लीकेट, मतलब कि जहाँ पे किसी और ने bug रिपोर्ट कर दिया वहां पे आपने भी रिपोर्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि अगले बंदे का रिस्पॉन्स ही नहीं आया था। अगर वो डाल देता तो आपको दिखता कि यार ये वल्नरेबिलिटी तो ऑलरेडी इसने पैच कर ली है, यहीं पे जाता है दिक्कत, ठीक है ना। तो बेसिकली रिस्पॉन्स टाइम जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है डुप्लीकेट्स को रिमूव करने में। और कंपनीज जो होती है ना, कई बार अगर उसका रिस्पॉन्स टाइम ज़्यादा होता है ना, जैसे दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन ऐसा होता है ना, तो उस कंडीशन मत दो, क्योंकि उस दो दिन के अंदर जाने कितने bug हंटर ने उसमें रिपोर्ट कर दिया होगा और सबकी होल्ड हो गई वहाँ के रिपोर्ट, ठीक है ना। अब आप भी कुछ नया ढूंढ रहे हैं या कुछ बिगिनर लेवल पर आपने ढूंढा है, बेचारे ने बहुत टाइम लगाया उसके अंदर, क्योंकि दो तीन दिन में मतलब ऐसे नहीं कि आधे घंटे बैठ के bug मिल जाए, टाइम लगता है, उतना टाइम वेस्ट भी कर रहा हो उसके बाद फिर कुछ मिल भी नहीं रहा तो कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे देखा है कि I see what is the average time to resolve the security issue, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, I see what the average time to resolve security issue. तो भाई security इशू को रिजॉल्व करने के लिए क्या एवरेज टाइम दे रखा है। If the program takes long, uh, lots of time, अगर प्रोग्राम जो है बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है, ठीक है ना, किसी भी इशू को रिजॉल्व करने में, it mean there is a higher chances of getting duplicates. ये बहुत कम लोगों ने बताया होगा गाइज आपको, ये बहुत कम लोग इसके बारे में डिस्क्लोज करते हैं कि ना भाई आपके डुप्लीकेट्स जो है ना वो क्यों मिलते हैं आपको। तो डुप्लीकेट इसलिए मिलते हैं क्योंकि कंपनी का जो रिस्पॉन्स टाइम है ना वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपके, आपके जैसे बहुत सारे बिगिनर हंटर्स ने bug तो रिपोर्ट कर रखा है पर रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन के बाद रिस्पॉन्स आ रहा है तो पता चलता है कि यार ये तो दस लोगों ने रिपोर्ट कर दिया, तो वहाँ पे दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ पे एक बहुत सटीक लाइन बोल रखी है, देखो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोल रखी है, इसको आप जरूर फॉलो करना। The shorter is, the shorter it is the better, ठीक है ना। तो जितना शॉर्ट रहेगा ये उतना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, साफ सी बात है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आते हैं, you can सारे गाइस सारे क्वेश्चंस का आंसर दूँगा मैं, पर जो जो लोग कमेंट के अंदर आ गए और जिन लोग अपने क्वेश्चन पूछा अपना नाम ड्रॉप कर दो, प्रेजेंट से डाल के फटाफट। जो जो लोग अपने आ गए हैं चैट, चैट बॉक्स के अंदर, फटाफट अपना नाम ड्रॉप कर दो चैट बॉक्स के अंदर प्रेजेंट से डाल के, ताकि end of the, end of the session सारे क्वेश्चंस आपके ले लूंगा। साथ ही वीडियो को लाइक कर देना गाइस अगर लाइक नहीं करा तो, और जिसको वन टू वन कोर्स करना भाई, फॉर्म दिया, दिया हुआ है चैट बॉक्स में ऊपर, और जाके आप उसको भर दीजिए, तो आपको, आपको मेरे साथ में ओवर द कॉल कंसल्टेंसी लेने का मौका मिल जाएगा, करियर गाइडेंस करने का मौका मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे you can also see the percentage of the report, कि भाई कितने परसेंट ऑफ, ऑफ रिपोर्ट को एक्चुअल में रिस्पॉन्स मैट, मतलब यहाँ पे ना आप देखेंगे ना तो यहाँ पे रिस्पॉन्स मैट्रिक्स बनता दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, तो मैं हाईलाइट करता हूँ मैं इसके अंदर, यहाँ देखो आप, ये दिख रहा है, तो ये रिस्पॉन्स मैट्रिक्स बनता है। तो अगर if it is above ninety percent तो बहुत बढ़िया है, और नहीं है इसके नीचे तो मत जाना उस वाले प्रोग्राम के लिए, ठीक है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ना आपको समझना है कि भाई पहली बात तो रिस्पॉन्स टाइम जो है ना कंपनी का वो कम रहना चाहिए ताकि आपके डुप्लीकेट्स ना आए, क्योंकि ऑल दो यार आप मेहनत करोगे, मेहनत करके भी कुछ ना मिले तो क्या मतलब आ रहा, ठीक है। तो ये हो गया। अब उसके बाद थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है ना वो क्या था, scope of the bug bounty program. अब एक बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन था, सर देखिए इतने सारे प्रोग्राम है, अब देखिए अगर मैं आपको दिखाऊं, एक सेकेंड, यहाँ पे जाएंगे आप तो आप देखेंगे बहुत सारे प्रोग्राम है। तपन सर ये इतने सारे प्रोग्राम में से हम हमारा स्कोप कौन सा चूज करें, ठीक है ना। स्कोप चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सर जैसे मान लो यहाँ पे चला गया मैं, एक सेकेंड दिखाता हूँ मैं आपको, हाँ ठीक है। तो अब मैं इस पर आ गया एक सीरीज के वाले प्रोग्राम के ऊपर, मैं पीछे करता हूँ, बैक करता हूँ, तो अपन को सारे प्रोग्राम्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पे बहुत सारे प्रोग्राम्स है, तब सर इनमें से कौन सा प्रोग्राम ऐसा है जो जिसमें मुझे bug मिल जाए, बड़ा क्वेश्चन।
काफ़ी सारे लोगों को पता ही नहीं होगा कि ऐसा कौन सा प्रोग्राम चूज करें कि बॉस इसके अंदर bug मिल जाए अपन को और जिसमें ज़्यादा पॉसिबिलिटी। देखो क्या होता है कि bug मिलना कोई कंफर्म नहीं होता, but there will be possibility कि आपको वहाँ पे bug मिल जाए अच्छा, ठीक है ना। तो वो क्या पॉसिबिलिटी, कैसे उसको आइडेंटिफाई करें, तब सर ये बता दें आप। तो बहुत सारे लोग क्वेश्चन थे तो मैंने इसको भी कवर करते हैं स्लाइड्स के अंदर कि बॉस कैसे आप ये आइडेंटिफाई करें कि ना स्कोप कैसे डिफाइन करना है आपको। तो स्कोप डिफाइन करने के लिए सबसे सिंपल तरीका क्या करना है आपको, देखो यहाँ मैंने क्या देखा, क्या कह रखा है यहाँ पे, usually I usually prefer bigger scope. जो बड़े स्कोप्स होते हैं ना, मैं जनरली उनको उनको ही प्रेफर करता हूँ। देखो बड़े स्कोप को, जिसका स्कोप बड़ा होता है। For example I would prefer wild card domain, मतलब कि एक सिंगल डोमेन की जगह मैं क्या चूज करना पसंद करूंगा, वहां पे एक वाइल्ड कार्ड डोमेन चूज करना चा, चाहूंगा मैं। और over a single web application, एक सिंगल वेब एप्लीकेशन डोमेन दे रखा है, उसके ऊपर उसने वाइल्ड कार्ड बना रखा है कि इसमें जितने भी सब डोमेन है सारे आपके हैं। तो उसमें क्या एक अच्छा आपको टाइम मिल जाता है। प्लस इसके अलावा रिड्यूस कॉम्पिटिशन, एक आपका कॉम्पिटिशन रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि जरूरी नहीं सबके सब सब डोमेन फाइंड आउट कर सके और जो सब डोमेन पे आप काम कर रहे हो सभी सभी उस पर काम कर रहे हो, ऐसा नहीं होता। तो कॉम्पिटिशन रिड्यूस रिड्यूस हो जाएगा। उसके अलावा because there is a enough room to play with different assets, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रूम्स है, बहुत सारे सब डोमेन्स हैं जिसके ऊपर अलग अलग bug हंटर्स अपना टेस्टिंग परफॉर्म कर सकते हैं। तो अगर एक ही होगा तो फिर कोई मज़ा नहीं आएगा आपको, सारे सारे एक पे लग जाएंगे और जल्दी जो है ना बग्स सारे निकल जाएंगे। उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, it makes the target less boring, ठीक है ना। तो अगर मान लो बहुत सारे होंगे ना तो आपको बहुत लेस बोरिंग फील होगा, वरना अगर एक ही डोमेन है, सर क्या मिला, मिल ही नहीं रहा, ढूंढ रहे हैं बहुत, मिल ही नहीं रहा, ढूंढ ढूंढ रहे मिल ही नहीं रहा और छोड़ दोगे आप उसको। पर अगर एक डोमेन के अंदर बहुत सारे सब डोमेन है तो आपको चांसेस है कि आपने एक डोमेन सब डोमेन ट्राई कर लिया, कुछ नहीं मिला, सेकंड पे जंप कर गए, कुछ नहीं मिला, थर्ड पे जंप कर गए, प्रोग्राम वही है पर आप डोमेन सब डोमेन चेंज करते चले गए आप, तो उसमें आपको ईजी वे में मज़ा आता है, ठीक है ना। तो इसलिए ट्राई करें ऐसे सब ऐसे स्कोप चूज़ करें, ऐसे टारगेट चूज़ करें जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, या फिर मान लो कि इसका स्कोप जो है ना काफ़ी बड़ा होना चाहिए। However I might accept the program with a small scope program, मतलब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ बड़े ही प्रोग्राम चूज़ करो, आप स्मॉल प्रोग्राम भी चूज़ कर सकते हैं। बट सबसे पहली दो चीज़ें आपको देखनी है। पहली बात तो उसका ग्रेट रिस्पॉन्स टाइम होना चाहिए और गुड रिवॉर्ड होना चाहिए। भाई देखो आप ऑब्वियसली बात है यार, आदमी काम किस लिए करता है, पैसे कमाने के लिए। मेरे जितने भाई लोग अभी सेशन अटेंड कर रहे हैं, संडे को अपनी छुट्टी छोड़ के लाइव सेशन अटेंड कर रहे हैं, पर्पस क्या है, तब सर bug hunting सीख ले और है ना पैसा कमा ले। पैसा ही कमाना इंपॉर्टेंट है और साथ में अच्छी स्किल बना ले। तो पहली बात तो अगर कंपनी रिस्पॉन्स टाइम उसका बेकार है तो आप जो bug ढूंढने वाले उसकी कोई वैल्यू नहीं, क्योंकि वहाँ पे ऐसे ही पचास सौ बग्स ऑलरेडी बहुत सारे लोग रिपोर्ट कर चुके हैं, तो वहाँ तो वो हट जाएगा। प्लस अगर रिवॉर्ड ही अच्छा नहीं है, सिर्फ पॉइंट्स मिल रहे हैं, सिर्फ है ना आपको कुछ गुडीज मिल रही है, तो उससे क्या ही कर लोगे। मैं बस पचास टी शर्ट है।
पर खाना नहीं मिलेगा ना उसको रेस्टोरेंट में जाके दे के, मैं रेस्टोरेंट से खाना नहीं खा सकता ना उससे। That is that is more important guys कि ना गुडीज ठीक है एक टाइम पे इंपॉर्टेंट है, बट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है उसका रिवॉर्ड क्या दे रहा है। अगर वो अच्छ-, अच्छे रिवॉर्ड दे रहा है जो मेरे काम आ रहे हैं, हो सकता है कि उनकी गुडीज मेरे काम आ रहे हैं, हो सकता है कि, अ, वो मुझे जॉब ऑफर कर रहे हैं, हो सकता है कि मुझे अच्छा अमाउंट मिल रहा है, बाउंटी अच्छी मिल रही है, then spend time on a small scope programs as well. But अगर मान लो आपको लगता है कि यार इसका रिस्पॉन्स टाइम भी ख़राब है, ये वैसे भी रिस्पॉन्स टाइम पे कर नहीं रहा, रिवॉर्ड्स भी बहुत खास नहीं दे रहा, तीस चालीस पचास डॉलर ही दे रहा है, तो फिर आप ऐसे प्रोग्राम को छोड़ सकते हैं, आप अदर प्रोग्राम के लिए मूव ऑन कर जाएँ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो एक और इंपॉर्टेंट है रिवॉर्ड्स, कि यार रिवॉर्ड्स कैसे आप देखिए कौन से पे आपको काम करना चाहिए, कौन से पे काम नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग bug hunting जो है ना, अ, चलो ठीक है, ठीक है ना, तो अब देखोगे बहुत सारे लोग जो है ना वो bug hunting करते हैं, मेन पर्पस पैसा कमाना है, ऑनलाइन घर बैठे बैठे पैसा कमाना। तो अगर घर बैठे बैठे पैसा कमाना तो भाई bug bounty रिवॉर्ड्स जो है ना ये एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है आपके प्रोग्राम को चूज करने में। आप ऐसा प्रोग्राम चूज करो जो आपको पॉइंट्स दे, आप एक साल तक आप bug hunting कर रहे हैं, पॉइंट्स ही मिल रहे हैं, कोई वैल्यू नहीं रहेगी उस वाले पॉइंट्स की, ठीक है ना। तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि हमेशा ऐसे प्रोग्राम को चूज करो जहाँ पे रिवॉर्ड्स हो। अब देखो यहाँ पे क्या है कि आप एक देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, पहले पीछे दिखाता हूँ मैं आपको एक बार। ये हो गया हमारा रिस्पॉन्स टाइम दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे आते हैं अपन रिस्पॉन्स टाइम चेक कर लेते हैं, ठीक है। इधर आता हूँ, दिख रहा होगा अब वन आवर दिख रहा है आपको यहाँ पे। इसके अलावा above one hour average time to triage, समझ में आ रहा है आपको। तो मतलब कि जल्दी जल्दी रिजॉल्व कर देते हैं साले ये जितने भी हमारे टीम से, ठीक है ना। तो इसके, इसके थ्रू आप आराम से कर सकते हैं। तो ऐसे आपको चूज़ करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि भाई इसकी रिस्पॉन्स एफिशिएंसी क्या है, क्योंकि ये जो पॉइंट है ना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है bug hunting के दौरान, ताकि आप अपने डुप्लीकेट्स को रिमूव कर सके। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा था वो हमारा था कि आपके स्कोप के ऊपर था, ठीक है ना। तो स्कोप को लेके था, तो स्कोप आपको यहीं से मिल जाएगा, ठीक है। आप देख लो यहाँ पे जो स्कोप दे रखा है, अभी देखिए इसने नया ऐड कर दिया स्कोप में, ठीक है, नया स्कोप दिख रहा होगा आपको ऐड कर रखे, तो ये एक थोड़ा सा बढ़िया है हमारे पास। और एवरेज देख ले यहाँ पे मिल जाएगा assets in the scope, 17 scope है, आपको स्टार्टिंग में नजर आ जाएगा, जरूरत भी नहीं अंदर जाने की, ठीक है। तो अगर, अगर आपको लगता है कि यार ये बढ़िया स्कोप है या फिर इसमें काफ़ी वैरायटी मिल जाएगी, वो दिख रहा होगा यहाँ पे देखो वाइल्ड कार्ड रखा ना, तो ये बढ़िया स्कोप है चूज करने के लिए, दिख रहा है, ये बढ़िया स्कोप है क्योंकि वाइल्ड कार्ड है। इसके, इसके अलावा ये ग्रोफर दे रखा है इसने, इसमें भी वाइल्ड कार्ड उसने यूज़ कर रखा है, तो एक बढ़िया स्कोप हो सकता है, ठीक है। ऐसे करके यहाँ पे भी देखो वाइल्ड कार्ड यूज़ कर रखे हैं, तो ये स्कोप बढ़िया है, उसमें काफ़ी कुछ आप कर सकते हैं बढ़िया, ठीक बात है। तो इन सारे प्रोग्राम्स को आप चूज़ कर लिया करो, ये ईजी रहता है आपको करने के लिए। उसका देखो अपन नेक्स्ट बता रखा है यहाँ पे स्कोप के बाद अपन बात करना है रिवॉर्ड के बारे में। तो भाई रिवॉर्ड जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैसा ही चाहिए bug hunting कर रहे हैं तो खाली पीली बैठ के ऐसे टाइम वेस्ट करने का कोई पर्पस नहीं, थोड़ा कहीं जॉब कर लेंगे जाके, ठीक है ना। तो इसलिए अब क्या है देखो यहाँ पे another criteria I look I look for if I am investing my time. देखो यहाँ पे है ना बहुत सारे लोगों को क्या लगता है, अरे सर क्या फ्री तो बैठे हैं ना, कर लेंगे, इधर कर लेंगे उधर कर लेंगे, क्या ही जाएगा, टाइम तो जाएगा। नहीं, आप अपना टाइम एक्चुअल में इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पर्टिकुलर प्रोग्राम पे, ठीक है ना, तो उसकी वैल्यू होनी चाहिए। My time looking for security bugs, I would like to have a bigger return on my investment. देखो टाइम का इन्वेस्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी देखो रिसेंट में ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है, मतलब काफ़ी सारे जो स्पीकर्स हैं मुझे अप्रोच कर रहे थे रिद्धि और मुझे कि है ना सर आप लोग वहाँ पे सेशन लेते हो तो क्या पेड सेशन है कि फ्री सेशन लेते हो आप? तो मैं उनको सबको रिकमेंड करता हूँ कि आप कहीं पे भी सेशन लें हमेशा पेड होना चाहिए, फ्री सेशन आपको कभी नहीं लेना। फ्री सेशन ना लेने का पीछे का रीज़न ही होता है कि देखो जहाँ पे आप जाके फ्री सेशन ले रहे हैं ना, तो आप तो फ्री सेशन ले लेंगे तो आप तो अर्न नहीं कर पाए, अगला बंदा आएगा वो भी फ्री सेशन लेगा, थर्ड बंदा आएगा वो भी फ्री सेशन लेगा, ऐसे फ्री सेशन लेते रह जाएंगे। तो बेसिकली आप जो सीख रहे हैं आगे जाके आपको भी पैसा कमाना है, ठीक है ना। और अगर आप ही फ्री सेशन लोगे तो पीछे वाले फ्री सेशन लेंगे, तो उस कंडीशन में क्या होगा, हर ऑर्गेनाइजेशन पास लाया फ्री में लेते हैं लोग, तो फ्री में दिलाएंगे सबसे, तो कभी भी आपको पेड नहीं होगा कोई चीज़, ठीक है ना। तो इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ मेरे सारे भाइयों से कि जो भी भाई ये नहीं फ्री मतलब पेड मतलब ऐसा नहीं कि लाखों रुपए चार्ज करो, भाई हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार जो भी नॉमिनल लगता है आपको वो चार्ज करो, पर हाँ यू हैव टू चार्ज, ताकि उस फ्री की एजुकेशन की कोई वैल्यू नहीं होती है। जैसे आपने देखा होगा इंटरनेट के ऊपर बहुत सारे लोग फ्री यहाँ पढ़ा फिर उधर पढ़ा, एक सीक्वेंस फॉलो नहीं कर पाते। थोड़ा सा अमाउंट चार्ज करो, एक गुरु दक्षिणा तौर पर भाई दो रुपये चार्ज करेंगे पर दो रुपये करूंगा ज़्यादा से चार्ज में। दैट इज माई इंपॉर्ट लाइक मेरे एक वर्ड्स होते हैं जो मैं हर सारे स्पीकर्स को बोलता हूँ जो इंडस्ट्री में आ रहे हैं नए नए, तो always charge little bit amount, पर हाँ चार्ज जरूर करना चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, इसलिए मैं यहाँ पे बोलता हूँ, यहाँ पे यूट्यूब पढ़ाने में मैं बता क्या क्या चार्ज करता हूँ आपसे, एक लाइक। तो कितने भाई ऐसे हैं जो लाइक कर सकते हैं हमारे वीडियो को, फटाफट बताएं मुझे एक बार, क्योंकि ये चार्ज है, ये आपका क्या है कि आपका गुरु दक्षिणा है जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, तो एक लाइक तो आपकी तरफ से बनता है, और ये लाइक ही आपका वो है भाई, भाई गुरु, गुरु दक्षिणा। जब सर आपने लाइक कर दिया वीडियो को, बस हो गया हमारा काम, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या देखा है कि so I would prefer high higher paying bug bounty programs. तो हमेशा हमें क्या चूज करना चाहिए, जिसके अंदर अच्छा अमाउंट मिल रहा हो, बढ़िया कॉस्ट मिल रही हो, वही हमें प्रोग्राम चूज करना चाहिए। I usually avoid program with no rewards. मैं बेसिकली हम क्या करते हैं कि हम लोग पहले चेक करते हैं कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर रिवॉर्ड है भी या नहीं। अगर जिसमें रिवॉर्ड नहीं होता तो मैं पर्सनली इसको चूज नहीं करता। मैं यार अपन इतना टाइम भी देंगे, क्या मिलेगा, पॉइंट मिलेगा, डोमेन आ जाएगा। अब उसके अलावा देखो एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो लोग सिर्फ पॉइंट के लिए करते हैं तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन दे रखी है, not only because of the money but also because the reputation you get is significantly lower. तो जो आप ये फ्री प्रोग्राम्स ज्वाइन करके आप करते हो, या फिर मान लो जहाँ पे आपको पेमेंट नहीं मिलता और सिर्फ आप ऐसे ही कर लेते हो bug रिपोर्ट, वहाँ पे आपकी रेपुटेशन नहीं बनती है। कोई ऐसा प्रोग्राम जिसके अंदर पे आउट भी हो रहा हो तो, और वहाँ पे आके bug hunting करेंगे आप, वहाँ पे आके बग्स रिपोर्ट करेंगे तो आपकी रेपुटेशन भी बढ़ेगी। पर अगर आप फ्री प्रोग्राम्स में कर रहे हैं तो वहाँ पे कोई रेपुटेशन नहीं बनती। इसलिए हम बोलते हैं कि।
इसलिए हम ये बोलते हैं कि ना स्टार्टिंग के अंदर आपको क्या करना था, स्टार्टिंग स्टार्टिंग के अंदर आप जब करें तो ओपन bug bounty से कर लें, पर वहाँ से प्रैक्टिस करें, फिर बग और हैकर वन पे आके ही आप एक्चुअल हंटिंग करें, क्योंकि वो फ्री का है तो वहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, आप कितना ही कुछ कर लो, वो चीज़ें बहुत सी सीखने के लिए सीखने के लिए होता है। ठीक है, चलिए भाई कितने भाई हमारे साथ सेशन अटेंड कर रहे हैं, अपना अपना नाम ड्रॉप करेंगे चैट बॉक्स में, देखना चाहूँगा कितने भाई हमारे अटेंड कर रहे हैं, संडे को भी अटेंड कर रहे हैं। Thank you so much guys. Fast fast अपने अपने नाम का स्कैम कर दो, स्पैम मार दो, स्कैम नहीं सॉरी स्पैम मार दो फटाफट एक बार। एक तो कह रहे हैं कितने लोग जो है सेशन अटेंड कर रहे हैं, फास्ट फास्ट गाइस। ठीक है, तो रिवॉर्ड जो ये एक इंपॉर्टेंट वाला पार्ट होता है। उसके बाद देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको रिवॉर्ड कहाँ दिखता है होगा। आप कोई भी प्रोग्राम को खोलते हैं तो ऊपर दिया जाता है यहाँ पे एवरेज bug bounty दो ढाई सौ डॉलर की मिल जाती है यहाँ पे, ठीक है ना। ऐसे करके आप प्रोग्राम और प्रोग्राम को भी चेक करेंगे, इधर भी चेक करेंगे, दिख रहा होगा आपको पर वल्नरेबिलिटी, ठीक है ना। Unknown guys, Ajju hacker, Ajju Kumar, Kamalpreet, Abhishek, बहुत बढ़िया। और कौन है भाई इसमें सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक, इसमें तो पॉइंट ही मिलेंगे, बस छोड़ दो उसको। तो ये देख लो आप, नौ हज़ार, अननोन गाय, वेरी गुड। समझ में आ रहा है आपको, दिख रहा है आपको यहाँ पे। तो इसके थ्रू आप रिवॉर्ड्स भी चेक कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि कंपनी की ऑफिशियल website, मतलब इतने अगर पैरामीटर आपने चेक कर लिए तो आप ऑलमोस्ट एंड पे हो क्या करने के, कि एक अच्छा bug bounty program चूज करने के। पर इसके बाद भी ये इंपॉर्टेंट है कि आपको ये चेक करना है उस पर्टिकुलर कंपनी की website क्या, ऑफिशियल website भी जरूर जाके चेक करें एक बार, ताकि पता चल जाए वो कंपनी जो ना करती क्या है। ऐसे तो नहीं पंखा कूलर बेच रही है तो दिक्कत हो जाएगा, मतलब कि दिक्कत तो नहीं होगा पर वहाँ पे ज़्यादा कुछ रहेगा नहीं करने के लिए, ठीक है ना। साइट की साइट के ऊपर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिल पाएगी, प्लस वो कंपनी जो है ना मेरे स्कोप से मैच नहीं कर रही, वो कभी कभार कराती है, वो डेली नहीं करवाती है, ठीक है ना। तो अपन को चाहिए कि भाई कल के दिन अगर जॉब अपॉर्चुनिटी मिलना चाहे तो वहाँ से मिल सके अपन को। तो हमेशा कंपनी की ऑफिशियल साइट देखो, जो कंपनी bug bounty program में पार्टिसिपेट कर रही है तो उसका अगर आप साइट देखोगे तो आपको समझ में आया कि यार वो किस लेवल की साइट है। अब देखो यहाँ पे रखा है if all the previous metrics look good for me, good for me, I still have to check the company website. Company की ऑफिशियल website को हम चेक करते हैं एक बार, ताकि वो मेरी वैल्यू के साथ मैच हो सके। देखो हर जगह हर जगह हंटिंग करना भी सही नहीं होता और और बहुत बढ़िया जगह करना भी सही नहीं होता। So always check with your value, आपकी वैल्यू के हिसाब से क्या है। अगर beginner लेवल पे अगर आप हो तो आप कोई कोई ऐसे प्रोग्राम नहीं जाओगे जो बहुत पुराने चल रहे हैं और उसमें बहुत लिमिटेड स्कोप है। एक beginner के लिए ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए जो लेटेस्ट में अभी अभी आए हो और स्कोप बड़ा वाइड सा हो उसके अंदर, ठीक है ना, ताकि chances of reporting a bug is more than the.
duplicates, ठीक है ना। और अगर मान लो अब जैसे वो, वो बेसिकली मेरा वैल्यू कि मैं बिगिनर हूँ, कि मैं एक्सपीरियंस हूँ, कि मुझे बहुत आता है, मुझे कुछ नहीं आता, वैसा होता है। If it does not I simply reject the invitation. हम लोग नहीं कर, नहीं लेते। बहुत सारे कंपनीज के प्राइवेट bug bounty Program के लिए भी हमें रिक्वेस्ट आती है मेल्स के ऊपर कि आप भी हमारे से पार्टिसिपेट करो, बट आई लाइक कुछ साइट्स हम लोग चेक करते हैं, अगर लगता है कि यार ये सेंसिबल नहीं है, या फिर इसमें बहुत ट्रैफिक नहीं है, या फिर इसमें बहुत सारा अमाउंट नहीं मिल रहा, तो जनरली रिजेक्ट कर देते हैं, क्योंकि यार देखो अल्टीमेटली आपका टाइम पीरियड, टाइम पीरियड जाएगा। और all right, now, now that I have, uh, I have chosen the bug bounty program, now, uh, how to, uh, how do I approach it? Well, I start with the light subdomain enumeration to gauge the public presence of the bug bounty programs and quickly find something to work on. तो अब क्या है कि जैसे मान लो कि इतना करने के बाद आपको अपने bug bounty Program को आपने चूज कर लिया कि मेरा bug bounty Program क्या होना चाहिए। अब इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टास्क है ना वो क्या है कि आपको कैसे, आप जैसे आपने डोमेन चूज कर लिया कि यार मुझे इस डोमेन पे ही टेस्ट करना है, अब उस डोमेन के ऊपर इनिशिएट कैसे करना है आपको, ठीक है ना। तो मतलब आपको कैसे उसको लेके चलना है, पहला इनोवरेशन में क्या करना है, क्या हम सर, तपन सर पूरी रेंज निकालना शुरू कर दे, पूरा डीएनएस इनोवरेशन कर दे, नहीं ऐसा नहीं होता गाइस, ठीक है ना। अगर आप ये कहीं और से पढ़ रहे हैं या फिर आपको आपने कहीं से देखा है कि भाई आप तो डीएनएस इनोवरेशन चला दो भाई, चल रहा है खतरनाक तरीके से, ऐसा नहीं होता। बहुत सारे bug हंटर्स क्या करते हैं कि ना वीडियोस दे देख के वो स्टार्टिंग फेज में इनोवरेशन फेज में पूरी जान लगा देते हैं और आगे Critical Bugs उनको नहीं मिल पाते, क्योंकि इनोवरेशन पे खत्म हो गया पूरा पूरा वो। तो कभी भी इनोवेशन जो होता है ना वो इनिशियल फेज में बहुत लाइट वेटेड होता है रियल टाइम के अंदर। हम लोग बहुत डिटेल में इनोवेशन नहीं करते हैं, ठीक है ना। थोड़ा बहुत दस पंद्रह बीस या पाँच दस हमें मिल गया सब डोमेन, उस पर फिर हम लोग गो थ्रू करना शुरू करते हैं, हमें उसी से मिल जाता है। हमें बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती इनिशियल फेज में। एक बार वहाँ से रिवॉर्ड जनरेट हो गया, टीम से कनेक्ट हो गए हम लोग, रेगुलरली दो चार बाउंटी हमने वहाँ से जनरेट कर ली, तो उसके बाद फिर हम लोग और डिटेल में जा सकते हैं। पर पहले एक दो बग्स तो मैं ऐसे ही लाइट वेटेड इनोवेशन में निकालता हूँ, ठीक है ना। उससे क्या रहता है कि अगर मान लो कंपनी ने रिस्पॉन्स नहीं दिया, जैसे एक भाई का एक क्वेश्चन आ गया, सर आ, देखो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया भाई का कि ना आ, कि आ, भाई यार रिस्पॉन्स नहीं आता, तो होगा बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं आएगा। पॉसिबल, पॉसिबल क्या है कि भाई अगर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा क्योंकि आपने प्रोग्राम गलत चूज कर लिया पर आपने इनोवेशन में बहुत टाइम वेस्ट कर दिया, तो इसलिए ज़रूरी ये है कि ना आप एक राइट प्रोग्राम चूज़ करें और उसके अलावा आप राइट मेथड से जाएंगे तो, और इनिशियल लेवल पे आप कम एफर्ट लगाना है इनोवेशन फेज में, ज़्यादा एफर्ट लगाना आपको नेक्स्ट स्टेप में, ठीक है ना। स्पाई सेक बोल रहे हैं कि सर कंटेंट चेंज करो, बोर हो गया, भाई कोई दिक्कत नहीं, ये आपके लिए कंटेंट नहीं है, ठीक है ना, ये उनके लिए जिनके प्रोग्राम्स जो है ना चूज़ नहीं कर पा रहे और या फिर उन, उनको डुप्लीकेट्स बहुत आ रहे हैं, ठीक है ना। शायद आप तो बहुत बड़े लेवल के bug हंटर होंगे तो आपको ज़रूरत नहीं है वीडियो देखने की मेरे हिसाब से, क्योंकि आपको शायद कंटेंट चूज़ करना ऑलरेडी आता होगा। अगर नहीं आता है तो मेरे हिसाब से अगर अपने bug हंट बहुत सारे नहीं कर रहे तो मैं रिकमेंड करूंगा ये वीडियो डिटेल में देखो, क्योंकि क्या, क्या होता है कि डायरेक्टली प्रैक्टिकल देख देख के आपने प्रैक्टिकल बहुत देख लिया, पर आप ऐसे प्रोग्राम को चूज कर रहे हो जो शायद आपके लिए सही नहीं हो, तो और, और वहाँ पे आपको बाउंटी भी नहीं मिल पा रही, तभी तो आप बिगिनर लेवल पर सर्च कर रहे हैं। तो इसलिए it's very important to go with the methodology part. Methodology एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता, निभाती है आपके प्रोग्राम को चूज करने में, प्रोसेस चूज करने में, टूल चूज करने में, इन सब के लिए आपको एक स्टैटिक मेथड अपनाना पड़ता है, ठीक है ना। तो मेरे भाई ये बहुत ज़रूरी था वीडियो, इसलिए मैं लेकर आया इसके ऊपर, और आई होप आपको भी सीखने के लिए मिलेगा, भले आप कमेंट करो ना करो, पर आपको सीखने के लिए बहुत मिलेगा इससे। अब आपको समझ में आ गया कि मुझे कौन से bug bounty program को चूज करना है, क्या मेरा मेथड होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आज के लिए इतना ही काफ़ी करते हैं अपन। आई होप आपने काफ़ी कुछ जानकारी ले ली होगी। अब जो है नेक्स्ट वीडियो के अंदर अगर आप कमेंट करेंगे तपन भाई कमेंट कर दें, क्योंकि मैं अपनी मेथोलॉजी रिवील करूंगा कि हम लोग कैसे bug हंट करते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि my bug, bug bounty methodology when choosing a web application मैं कैसे करता हूँ, तो वो चीज़ मुझे कमेंट में डाल देना। सौ कमेंट आई, सौ कमेंट का वो रहेगा टारगेट रहेगा, सौ कमेंट सौ लाइक का टारगेट रहेगा। अगर आप कंप्लीट कर देंगे तो मैं अपनी मेथोलॉजी के ऊपर जल्दी नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा इसी सीरीज के अंदर आगे बढ़ते हुए, ठीक है ना। और ये सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। एक सेकेंड, हाँ, और इसके, इसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते क्योंकि पहला स्टेप अगर आपका गलत पड़ गया तो पैर में मोच आ जाएगी, ठीक है गाइस। और जिनको कोर्स करना मेरे साथ में वन टू वन, तो भाई मैंने फॉर्म दे रखा है, चैट बॉक्स में जाके आप भर सकते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा साथ में आप अगर आप करियर गाइडेंस चाहते हैं कि तपन भाई मुझे आप गाइड करो कि मैं फ्यूचर में ethical hacker कैसे बनूँ, तो उसके लिए मैंने फॉर्म दिया हुआ है, चैट बॉक्स में जाके आप भर सकते हैं। अगर आपको पीपीटी चाहिए तो उसके लिए मैं यहाँ पे आ, अपना व्हाट्सअप का लिंक डाल देता हूँ, मैं ग्रुप का लिंक है हमारा, पीपीटी उस पर मिल जाएगी आपको, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, thank you, nice, take care, bye, good night, शबा खैर, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, टेक केयर, बाय।